नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका scientech biology में। दोस्तों, मेडिकल साइंस का दावा है कि डिमेंशिया, ऑटिज्म, मल्टीपल स्क्लेरोसिस और सेरेब्रल प्लासी जैसी बीमारियों का इलाज अब स्टेम सेल थेरेपी से संभव है। लेकिन ये एक महंगा इलाज है जिसका खर्च एक आम इंसान के बस की बात नहीं। लिहाजा बहुत से लोग चंदा इकट्ठा करके अपना इलाज कराते हैं। इसके लिए क्राउड फंड रेजिंग की मुहिम आजकल काफी चलन में है। इस मुहिम के तहत मरीज न सिर्फ पैसा जुटा लेता है बल्कि उसे ऑर्गन डोनेट करने वाला डोनर भी मिल जाता है। लेकिन आंकड़े बताते हैं कि स्टेम सेल थेरेपी इतनी कारगर नहीं है जितना इसके बारे में दावा किया जाता है। कहीं ऐसा तो नहीं इस थेरेपी के नाम पर मरीज और डोनर दोनों को गुमराह किया जा रहा है। चलिए सबसे पहले आपको बताते हैं कि स्टेम सेल आखिर क्या होते हैं। दोस्तों, ह्यूमन बॉडी कई असंख्य सेल से मिलकर बना हुआ है और इनके अपने अपने फंक्शन होते हैं। स्टेम सेल्स या मूल कोशिका ऐसी कोशिकाएं होती हैं जिनमें शरीर के किसी भी अंग को विकसित करने की क्षमता होती है। इसके साथ ही ये शरीर की दूसरी कोशिका के रूप में भी खुद को ढाल सकती है। वैज्ञानिकों के अनुसार इन कोशिकाओं को शरीर के किसी भी कोशिका की मरम्मत के लिए प्रयोग किया जा सकता है। कोशिकाओं की बीमारियों के इलाज के लिए इन्हें लैब में भी विकसित किया जा सकता है। स्टेम सेल से शरीर के किसी अंग की कोशिका तैयार की जा सकती है। दोस्तों, गर्भ में स्थित कोई एम्ब्रायो अर्लियर स्टेज में केवल एक कोशिका के रूप में ही होता है। इसी कोशिका के विभाजन होने से शरीर के सभी अंगों, हार्ट, लीवर और किडनी का निर्माण होता है। ये वही स्टेम सेल्स होती है। अतः स्टेम सेल्स की सहायता से किसी भी अंग का पुनर्निर्माण संभव है। दोस्तों, अभी तक दो तरह की स्टेम्स कोशिकाओं पर रिसर्च की जा रही है, एम्ब्रियोनिक या भ्रूण कोशिका और adult stem cells. Embryonic stem cells उसी समय निकाल ली जाती है जब बच्चा पेट में बन रहा होता है, लेकिन इसे अनैतिक माना जाता है और कानूनन इसकी अनुमति नहीं है। जबकि एडल्ट स्टेम सेल से खास तरह की कोशिकाएं ही विकसित की जा सकती है और इनकी संख्या बहुत कम होती है। दोस्तों, एडल्ट स्टेम सेल्स दो तरह के होते हैं, बोन मैरो और कॉर्ड ब्लड। लेकिन इन दोनों ही तरह के हासिल किए गए सेल से बीमारियों का इलाज करने के लिए मैचिंग की जरूरत होती है, अर्थात किसी की कॉर्ड ब्लड से लिए गए सेल्स को किसी को भी नहीं दिया जा सकता। इसके लिए उसी तरह मैचिंग की जरूरत होती है जैसे किसी रोगी को ब्लड चढ़ाते समय होती है। दोस्तों, क्या आपको मालूम है कि गर्भनाल या अम्बिलिकल कॉर्ड स्टेम सेल्स का एक रिच सोर्स है? ट्रेडिशनली गर्भनाल को काटने के बाद इसे स्टेम सेल्स बैंक में सुरक्षित रखवा दिया जाता है। इससे मिलने वाले स्टेम सेल्स और टिश्यूज का उपयोग बेबी के संपूर्ण जीवन काल के दौरान आने वाली हेल्थ प्रॉब्लम के निवारण में किया जा सकता है। यदि ये स्टेम सेल्स बेबी के भाई बहनों से मेल खाते हैं तो उनके लिए भी ये उपयोगी सिद्ध हो सकते हैं। स्टेम सेल रिसर्च में autologous bone marrow stem cell को सबसे हाई स्टैंडर्ड माना जाता है क्योंकि इनमें अधिकतम क्षमता होती है, इसलिए इसे बड़े पैमाने पर इस्तेमाल किया जाता है। एडल्ट स्टेम सेल तकनीक से इलाज करने का सबसे बड़ा फायदा यह है कि इसे रोगी की ही बोन मैरो से लिया जाता है, जिससे बाहर के किसी वायरस या बीमारी होने का खतरा नहीं रहता और शरीर भी आसानी से स्टेम सेल को एक्सेप्ट कर लेता है। दोस्तों, स्टेम सेल्स मुख्यतः चार प्रकार के होते हैं। इनमें टोटिपोटेंट, प्लूरिपोटेंट, मल्टीपोटेंट और यूनिपोटेंट स्टेम सेल शामिल है। Totipotent stem cell.
किसी बेबी के जन्म से पहले स्पर्म्स और एग के फर्टिलाइजेशन के बाद एक जायगॉट का फॉर्मेशन होता है, जो डिवाइड होकर टोटिपोटेंट स्टेम सेल्स का निर्माण करता है। ये स्टेम सेल शरीर के किसी भी ऑर्गन का निर्माण कर सकता है। Pluripotent stem cells. दोस्तों, टोटिपोटेंट स्टेम सेल्स डिवाइड होकर प्लूरिपोटेंट स्टेम सेल्स को फॉर्म करती है। ये मुख्यतः अम्बिलिकल कॉर्ड या गर्भनाल के ब्लड में पाई जाती है। Multipotent stem cells. दोस्तों, मल्टीपोटेंट स्टेम सेल्स सभी एडल्ट्स के बोन मैरो और लिम्फॉइड टिश्यूज में पाई जाती है। इस तरह का स्टेम सेल्स का फंक्शन बॉडी में डैमेज सेल्स को रिपेयर करना है। Unipotent stem cells. Unipotent stem cells केवल एक तरह की ही सेल्स को फॉर्म कर सकती है। Muscle stem cells unipotent stem cells का ही एक एग्जाम्पल है। दोस्तों, स्टेम सेल थेरेपी में यह अद्भुत क्षमता होती है कि वह शरीर के उन टिश्यूज और ऑर्गन को पुनर्जीवित कर देती है जो किसी डिजीज या कॉन्जेनिटल मैलफॉर्मेशन के कारण बेकार हो गए हैं। स्टेम सेल थेरेपी के अंतर्गत विभिन्न रोगों के निदान के लिए स्टेम सेल्स का प्रयोग किया जाता है। भारत में भी इसका प्रयोग होने लगा है। इसकी सहायता से कॉर्निया ट्रांसप्लांटेशन और हार्ट अटैक के कारण डैमेज मांसपेशियों के उपचार में सफलता मिली है। अधिकांश डिजीज के ट्रीटमेंट में यूज स्टेम सेल्स रोगी की ही कोशिका होती है। ऐसा इसलिए किया जाता है कि बाद में मेडिकल डिस्कम्फर्टनेस ना हो। पार्किंसंस रोग में भी इसका प्रयोग किया जा रहा है। न्यूरोमस्कुलर रोग, arthritis, brain injury, diabetes, dystrophy, ALS, stroke, Alzheimer जैसे रोगों के लिए स्टेम सेल थेरेपी को काफी प्रभावी माना जा रहा है। लैबोरेटरी में बनाई गई स्टेम सेल्स निकट भविष्य में कई प्रकार के ब्लड कैंसर का उपचार कर सकती है। दोस्तों, आइए अब ये जान लेते हैं कि स्टेम सेल्स बैंक क्या होता है। दोस्तों, स्टेम सेल्स बैंकिंग एक ऐसी व्यवस्था है जिसमें बेबी की गर्भनाल यानी अम्बिलिकल कॉर्ड के ब्लड को सुरक्षित रख लिया जाता है। अगर बीमारी या दुर्घटना के कारण किसी अंग में नुकसान पहुंचता है तो इससे सेल्स को विकसित करके डैमेज ऑर्गन को बदला जा सकता है। बच्चे के जन्म के 10 मिनट में गर्भनाल को काटकर प्लेसेंटा के ब्लड वेसल्स के ब्लड को प्रिजर्व किया जाता है। कॉर्ड के 20 सेंटीमीटर के टुकड़े कर इसके टिश्यूज को भी सुरक्षित करते हैं। इनका इस्तेमाल कर स्टेम सेल्स विकसित की जाती है। स्टेम सेल प्रिजर्व कराने के लिए रजिस्ट्रेशन कराने के बाद एक किट दिया जाता है। कॉर्ड ब्लड या टिश्यू को उस किट में सुरक्षित रखा जाता है। इसे नाइट्रोजन वेपर में रखा जाता है। फिर हार्वेस्टिंग और बैंकिंग के लिए इसे बैंक भेज दिया जाता है, जहां क्रायो प्रिजर्वेशन तकनीक के जरिए इन स्टेम सेल्स को स्टोर किया जाता है। दोस्तों, देश में स्टेम सेल्स बैंकिंग के पांच बड़े केंद्र हैं, जो बेंगलुरु, चेन्नई, पुणे, गुड़गांव और हैदराबाद में है। विभिन्न बैंक अलग अलग स्कीम के साथ सेल प्रिजर्व करते हैं। कोई लाइफ टाइम प्रिजर्वेशन करता है तो कोई 21 साल के लिए, और इनमें अनुमानित खर्च लगभग 20 से 70 हजार आता है। दोस्तों, उम्मीद करता हूं कि इस वीडियो में बताई गई सारी जानकारी आपको समझ में आ गई होगी। दोस्तों, वीडियो से रिलेटेड अगर आपकी कोई सजेशन हो तो कमेंट करें और ऐसे ही नॉलेजेबल वीडियो देखने के लिए हमारे चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें।